हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study point with Nigam sir पर। मुख्य सेविका परीक्षा से संबंधित ये पार्ट नंबर एक सौ उनतीस, ठीक है। हाँ, सभी के सभी क्लासेज यहाँ पर निःशुल्क आपको कराई जाती हैं, चाहे वो थ्योरी की क्लास हो, चाहे वो एमसीक्यू की क्लास हो, चाहे वो मॉडल पेपर की क्लास हो। तो आपको कुछ नहीं करना है। यदि अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जरूर कर लेंगे, साथ ही ठीक शाम आठ बजे लाइव क्लास से जरूर जुड़ेंगे। हाँ, बिल्कुल अपने स्तर पर क्लास को शेयर भी करेंगे। और यहाँ पर देखिए, इस वीडियो में हम लोग जानेंगे संतुलित आहार, है ना, के विभिन्न आहार समूह, ठीक है। हाँ, संतुलित आहार के विभिन्न आहार समूह। तो इसके देखिएगा सात जो हैं, सात समूह होते हैं। ये भी क्वेश्चन यहीं से बन सकता है, ध्यान रखिए। कितने समूह होते हैं बोलो? सात। हाँ, इस चीज को देखिए अच्छे से ध्यान रखिएगा, सात। तो देखिएगा जो ये आपके सात समूह होते हैं, प्रत्येक में से एक आहार को अपने भोजन में शामिल करना आवश्यक है। किसके लिए बोलो? संतुलित आहार कब होगा? जब इन सातों समूह में से एक आहार जो है वो आपके भोजन में शामिल होगा, तब उस कंडीशन में जो है इसे संतुलित आहार बोला जाएगा। अब देखिएगा, बात करेंगे बिल्कुल प्रथम आहार समूह। तो पहला जो होता है इसमें हरी पीली सब्जियां, ठीक है, और फल। तो इसका मतलब क्या है, देखिए ग्रीन वेजिटेबल्स की बात करें हम लोग, जैसे देखिए पालक है ना, यस पालक है, और गाजर है, हाँ गाजर भी हो जाएगा इसमें, ठीक है। और जो भी, हाँ, जितनी भी हरी सब्जियां होती हैं ओवरऑल सभी, जैसे भिंडी है, ठीक है, हाँ यस। और जैसे फलों की बात कर लेते हैं तो जैसे पपीता है, आम है। और यहाँ से देखिए इनसे जो है हमें स्रोत है ना, ये स्रोत किसके होंगे, तो विटामिन ए और विटामिन ई जो है यहाँ से हमको मिलता है। इस चीज़ को भी देखिएगा अच्छे से, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। विटामिन कौन कौन से मिलेंगे, विटामिन ए और विटामिन ई। इसी प्रकार देखिएगा दूसरा जो आहार समूह है, तो इसमें दो देखिएगा, ध्यान ध्यान रखेंगे बिल्कुल, खट्टे एवं रसीले फल और सब्जियां आती हैं, ठीक है। हाँ, खट्टे एवं रसीले फल और सब्जियां आती हैं। अब खट्टे की बात हो जाए तो विटामिन सी जो है अपने आप से एंट्री कर लेता है, ठीक है। हाँ, विटामिन सी, तो विटामिन सी के स्रोत होंगे, है ना, बिल्कुल। अब खट्टे की बात होगी तो उसमें कौन होगा बोलो, आंवला, यस, प्रचुर मात्रा में पाया जाता है विटामिन सी। जैसे नींबू है, यस, संतरा है, अमरूद है, इस प्रकार, ठीक है। अगला देखेंगे तीसरा आहार समूह जानेंगे। तो तीसरा आहार समूह देखिए जड़ एवं कंदमूल, ठीक है। हाँ, जड़ एवं कंदमूल की बात करेंगे तो ये देखिए किसके, ये सभी जो है कार्बोहाइड्रेट के स्रोत होते हैं। अब यहाँ देखिए जब जड़ की बात करेंगे तो इसमें आलू, अब आपको मालूम है आलू में जो है बिल्कुल कार्बोहाइड्रेट प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। हाँ, शकरकंद जानते होंगे आप लोग, शकरकंदी बोलते हैं हम लोग, हाँ बिल्कुल।
तो ये जो है किसके बोलो, कार्बोहाइड्रेट के स्रोत होते हैं, साथ ही तीसरे आहार समूह में जो है ये आते हैं। अब इसके बाद देखिएगा आगे बढ़ेंगे, इसके बाद बिल्कुल अगला देख लेते हैं चौथा आहार समूह। तो चौथा आहार समूह की बात करेंगे तो इसमें क्या होगा, हम बात करते हैं दूध की और दूध से बने उत्पादों की बात करेंगे, ठीक है। दूध और दूध से बने उत्पाद, तो दूध तो आप लोग समझ गए अच्छे से, है ना। अब दूध से बने उत्पाद कोई भी हो जो दूध से बनता हो, जैसे पनीर, है ना, तो बिल्कुल ध्यान रखेंगे सभी लोग। यस, हाँ समझ रहे हैं ना, बिल्कुल। आगे इसके बाद देखिएगा पांचवा जो आहार समूह है उसकी बात करेंगे हम लोग। तो इसमें जो है कौन आते हैं मालूम है, वो पदार्थ जो प्रोटीन के अच्छे स्रोत होते हैं, ठीक है, हाँ, जिनसे हमें प्रोटीन जो है प्रचुर मात्रा में मिलता है, ये पांचवें आहार समूह में आ जाएंगे। अब प्रोटीन किससे मिलता है आपको पता है, बिल्कुल सबसे बढ़िया स्रोत क्या है बोलो, दाल, है ना, दाल से मिलता है। इसके अलावा मांस जो है ये भी प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत है। अंडे में प्रोटीन जो है वो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। इसके अलावा बहुत सारे होते हैं, ठीक है। हाँ, दालों में देखिए सभी दालों में जो है जितनी भी दालें हैं यह सभी में प्रोटीन पाया जाता है। साथ ही जो सोयाबीन की दाल होती है उसमें जो है प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। अब बात करेंगे देखिए अगला नंबर है छठा। तो छठा आहार समूह की बात कर लेते हैं हम लोग। तो इसमें जो है अनाज आएगा, ठीक है, अनाज। अब यह शर्करा वाले पदार्थ आ जाएंगे, ठीक है। अनाज की बात, बिल्कुल अनाज क्या बोलो, चावल है, यस, गेहूं है, हाँ गेहूं है, चावल है, जैसे मक्का है, बाजरा है, यस, इसी में तो आएंगे शर्करा वाले पदार्थ। शर्करा जानते हैं आप लोग, है ना, यस। तो जैसे क्या बोलो, चीनी हो गई, गुड़ हो गया, शहद हो गया, ठीक है, इन सभी में बोलो क्या, यस, कार्बोहाइड्रेट होता है ना, कार्बोहाइड्रेट के स्रोत हो गए कौन, हाँ गेहूं में भी होता है, ठीक है, चावल में भी होता है, बिल्कुल ध्यान रखिएगा। तो गुड़ देखिए, हाँ गुड़ है, जैसे चीनी है, शहद है, तो सब मीठे है ना, मीठे पदार्थ है, तो बिल्कुल मैंने बोला है आपको दुनिया में अगर कोई चीज़ मीठा है, ध्यान रखिएगा, तो इसका मतलब वो कार्बोहाइड्रेट है। कार्बोहाइड्रेट का मतलब क्या है बोलो, शर्करा है वो, ठीक है। तो यहाँ पर चीज़ें I think समझ गए होंगे। अब इसके बाद देखिए बात करेंगे सातवां आहार समूह की। तो जो सातवां आहार समूह है ये वसा के स्रोत होते हैं। अब वसा, वसा का मतलब फैट, फैट किसमें होता है, जिसमें चिकनाई जिन पदार्थों में पाई जाती है, चिकनाई है ना, यस। जैसे देखिए तेल है, हाँ तेल है, और हाँ तेल में जो है बिल्कुल प्रचुर मात्रा में पाई जाती है फैट, और घी, घी में तो बहुत ही ज़्यादा पाई जाती है, ठीक है। हाँ तो ऐसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं जिसमें प्रचुर मात्रा में बिल्कुल वसा पाई जाती है। फैट तो आप सभी लोग जानते हैं, है ना, फैट से हमें सबसे ज़्यादा ऊर्जा मिलती है, यस। और ज़्यादा ऊर्जा अगर हमारे बॉडी में चली गई, फैट ज़्यादा हो गया, देखिए फैट हमारे शरीर के आवश्यक तो है, बिना फैट के भी काम नहीं चलने वाला है, लेकिन अगर फैट बहुत ज़्यादा हो गया तो बिल्कुल हम बहुत मोटे तगड़े हो जाएंगे, तो नहीं, काम करते रहेंगे बिल्कुल, है ना, यस।
तो फिर मोटे नहीं होंगे। आगे देखिएगा, संतुलित आहार के लाभ के बारे में बात करेंगे। संतुलित आहार के लाभ क्या होते हैं? तो देखिए, संतुलित आहार अगर हम लेंगे ना तो उस कंडीशन में भोजन को नियंत्रित, है ना, सॉरी, वजन को नियंत्रित रखता है, ठीक है। हाँ, जो संतुलित आहार, अगर हम संतुलित आहार खाएंगे, संतुलित आहार तो आप लोग जानते हैं बिल्कुल, है ना, ऐसा आहार जिसमें सभी पोषक तत्व जो है उचित मात्रा में मौजूद होते हैं, संतुलित आहार कहलाता है। हाँ, ध्यान रखिएगा, ये आहार जो होता है वो आयु, लिंग, है ना, इन सभी के आधार पर होता है। हाँ, इस चीज़ को भी ध्यान रखेंगे। तो वजन को नियंत्रित करता है। यस, जब चीज़ें हम बिल्कुल संतुलित चीज़ें लेंगे, उचित मात्रा में लेंगे तो क्या होगा बोलो, ज़्यादा मोटे तगड़े नहीं होंगे ना, सूखे साखे होंगे, है ना। यस, मजबूत प्रतिरक्षा प्रणाली का मतलब है जब उचित चीज़ें खाएंगे तो हम बीमारियों से भी बिल्कुल क्या होंगे बोलो, दूर रहेंगे। भाई हमारा जो प्रतिरक्षा तंत्र है वो कैसा होगा, मजबूत होगा, ठीक है, बीमारियां हमसे दूर रहेंगी। हाँ, यहाँ लिखा है देखिए, बीमारियों का कम खतरा, है ना, जब उचित चीज़ें खाएंगे, कुछ भी इधर उधर की चीज़ें नहीं खाएंगे, तो संतुलित डाइट लेंगे तो उसमें क्या होगा, बीमारियों से हम लोग बचेंगे। बीमारियों से क्यों बचेंगे? क्योंकि हमारा जो प्रतिरक्षा तंत्र है वो मजबूत होगा, हल्की फुल्की बीमारी वो हमारे पास आएंगी ही नहीं, है ना। यस, शरीर को उचित ऊर्जा मिलेगी, है ना। तो इसका मतलब क्या है, जब संतुलित आहार लेंगे तो हमारी बॉडी को जो ऊर्जा है वो भी उचित मिलेगी, ओवर फैट नहीं मिलेगी, ठीक है। हाँ, अगर ओवर ऊर्जा मिलेगी ना भाई, उचित चीज़ें ले रहे हैं तो ऊर्जा भी हमको उतनी मिलेगी जितनी हमको चाहिए, है ना। तो जब उतनी चाहिए तो बिल्कुल मोटापा की तरफ नहीं जाएंगे। हाँ, मानसिक स्वास्थ्य बिल्कुल, है ना, मानसिक स्वास्थ्य भी ठीक रहेगा। तो बिल्कुल ये सारी चीज़ें हैं संतुलित आहार के क्या हैं बोलो, लाभ। तो एक छोटा सा प्यारा सा वीडियो था, I think देखिएगा ये आपके लिए बिल्कुल महत्वपूर्ण है, इतना तो जानेंगे। और ये ऐसे वीडियो होते हैं जिन्हें आपको रटने की आवश्यकता नहीं होती, ये एक दो बार आप लोग देखेंगे, जैसे अभी देख लिया है ना, फिर जब मन हुआ कभी एक दो दिन में फिर इसको देख लिया, तो इस प्रकार जब आप इसको देख लेंगे तो चीज़ें जो है आपकी क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। हाँ, क्लियर हो जाएंगी बिल्कुल, ये माइंड में ओवरऑल अपने आप से बस जाएगा, ठीक है। और ये चीज़ें बिल्कुल आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण है, इस चीज़ को भी देखिए अच्छे से ध्यान रखिएगा। हाँ, इस चीज़ को भी अच्छे से ध्यान रखिएगा बिल्कुल। हाँ, इस चीज़ को बिल्कुल आपको अच्छे से ध्यान रखना है जो मैंने बोला है। आप चीज़ों को रिवाइज जरूर करते रहेंगे। ओके, thank you everyone. तो हम लोग मिलेंगे आठ बजे वाली लाइव क्लास में। आठ बजे जो लाइव क्लास होती है वो एमसीक्यू की होती है, अर्थात मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस की होती है, अर्थात बहुविकल्पी प्रश्नों की होती है। बहुत ही यूनिक, बहुत ही ज़बरदस्त यहाँ पर होती है हर एक क्लास। यस, हर एक क्लास बहुत ही यूनिक, बहुत ज़बरदस्त होती है। बस इतना कहूँगा, आप लोग समय निकाल कर समय से जरूर जुड़े। ठीक शाम आठ बजे क्लास स्टार्ट हो जाती है। ओके, thank you everyone, मिलते हैं हम लोग आठ बजे वाली लाइव क्लास में।